तो welcome back to my channel जिसका नाम है Educationgym. कैसे हैं आप? तो इग्नू स्टूडेंट्स हो जाओ तैयार, अगेन नेक्स्ट ASSIGNMENT ले के आ चुका हूँ। जो अभी ASSIGNMENT है वो है आपका ATR-01, यानी application oriented course of translation 2020 and 21 का। ठीक है, फर्स्टली आपको ASSIGNMENT फॉर्म में देख लो, फाइल लेना है, ए फोर शीट लेना है, फ्रंट शीट का details and ASSIGNMENT question xerox करवा लो। ये वाला फाइल चाहिए आपको, ये वाला, ठीक है, कोई भी आप एक सेम ही होता है। ठीक है, अगर आपको पीडीएफ चाहिए then ten rupees only, WhatsApp contact कर सकते हो, नंबर नीचे गिवन है। तो फ्रंट शीट जो आपका होगा वो होगा इस बेसिस पे, जैसे ये आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे, तो इस टाइप का आपके पास होना चाहिए। ठीक है, इसके अंदर आपके सारे डिटेल्स आ जाते हैं, name, enrolment number, study code, सब चीज़। ठीक है, email ID, date of submission, सब चीज़ आपको फिल करके देन आपको सबमिट करना होता है। ओके, देन आपके एटीआर का क्वेश्चन पेपर आपको लगाना होता है। आपको सिर्फ ASSIGNMENT क्वेश्चन लगाना होता है, ये स्टार्टिंग के दो तीन पेजेस होते हैं वो आपको नहीं लगाना, उसमें आपके अंदर सिर्फ इंस्ट्रक्शंस गिवन होते हैं। वो चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दिया कि फ्रंट शीट पे आपका कौन सा पेज लगेगा, देन आपको क्वेश्चन पेपर लगाना है, ठीक है, यानी ASSIGNMENT क्वेश्चन, एंड देन आपको अपने सारे आंसर शीट्स देने हैं। ठीक है, एंड ये जो ASSIGNMENT एप्लीकेबल है, वैलिड है 2020 स्टूडेंट्स जुलाई सेशन के लिए एंड जनवरी 2021, यानी कि आप जुलाई सॉरी आप मार्च 2021 तक इसको सबमिट कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद के बच्चों के लिए न्यू आ जाएगा। ठीक है, तो चलते हैं आपके ASSIGNMENT क्वेश्चन की तरफ, तो देख लो। फर्स्टली आपसे क्वेश्चन नंबर वन जो है उसमें पूछा गया है translate the following prose into Hindi. Means आपको एक पैरा दे दिया है पूरा, ठीक है, इसके अंदर आपको इसको हिंदी में ट्रांसलेट करना है। ये आपका TRANSLATION का सब्जेक्ट है तो इसको आपको हिंदी में ट्रांसलेट करना है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन जो अभी तक क्वेश्चन पेपर आया है उसमें समझ नहीं आ पाया है कि ये लिखा क्या है। ठीक है, वैसे ये हिंदी लैंग्वेज में यहाँ पे लिखा होना चाहिए, बट डोंट नो कौन सी लैंग्वेज लिखी है, तो इस वजह से मैंने सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे स्किप किया है। देन थर्ड क्वेश्चन आपको शॉर्ट नोट्स लिखने हैं, मैंने इंग्लिश में भी दिया है, हिंदी में भी दिया है। ठीक है, जितने भी क्वेश्चन हैं आपके Hindi and English both languages में दिए हैं। तो सबसे पहली बात, फर्स्ट क्वेश्चन आपको हिंदी में ट्रांसलेट करना था तो सारे बच्चे उसको हिंदी में ही लिखेंगे। सेकंड क्वेश्चन जैसे आता है मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में बता दूंगा क्या लिखना है। ठीक है, तब तक वेट करें, तब तक आप ये सारे क्वेश्चंस अपने सॉल्व कर लें। ठीक है, एंड हिंदी मीडियम के students first and second question को छोड़ के बाकी जितने क्वेश्चन है वो हिंदी मीडियम में करें एंड इंग्लिश मीडियम के student first and second question को छोड़ के बाकी जितने क्वेश्चन है उसको हिंदी में ही करें, क्योंकि फर्स्ट एंड सेकंड क्वेश्चन में हिंदी और इंग्लिश में ट्रांसलेट करने बोला है। तो जैसा कि आप देख सकते हो स्क्रीन पे जैसा मैंने बताया कि क्वेश्चन नंबर वन न्यू पेज से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मैंने इस वजह से आपको एक पीडीएफ फॉर्मेट में हाथ से लिख के दिया है ताकि आपको समझ पूरा आए कि न्यू पेजेस में अगर आप स्टार्ट करते हो तो किस तरीके से करना है, ठीक है। हर न्यू पेज से न्यू क्वेश्चन आपको स्टार्ट करना है, क्योंकि देखो जो चेकर है उसको जितना नीट एंड क्लीन काम मिलेगा वो उतनी अच्छी तरीके से चेकिंग करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सेकंड क्वेश्चन के लिए आपको बोल दिया, डिस्क्रिप्शन में करवा दूंगा बाद में। Question three new question new page के साथ, ठीक है। ये क्वेश्चन साइंटिफिक TRANSLATION क्या है, इंग्लिश वालों का ऊपर दिया है, देन हिंदी वालों का नीचे मैंने कर दिया, ठीक है। तो दोबारा बता रहा हूँ, हिंदी मीडियम वाले हिंदी में लिखे, इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश में लिखे, बट आफ्टर सेकंड क्वेश्चन यानी third to eight question, eight question में भी आपको हिंदी में करना है, यानी थर्ड टू सेवन्थ क्वेश्चन तक आप इंग्लिश में करो, इंग्लिश मीडियम वाले, एंड हिंदी मीडियम वाले आप हिंदी में करो, ठीक है। बाकी सबसे बेस्ट है आप अपने सामने अपने असाइनमेंट क्वेश्चन ओपन कर लो एंड वहाँ पे आप ईजिली रीड करके भी लिख सकते हो। सॉल्यूशन आपको दे दिया है, होप आपको अच्छा लगा हो, आप अपने असाइनमेंट अच्छे तरीके से बना लो, ठीक है। मैंने बी पॉइंट यहाँ पे दिया, आप लिख सकते हो नीचे कंटिन्यूस करके, क्योंकि ये थर्ड क्वेश्चन ही का पार्ट है, ठीक है। बट याद रहे हर न्यू क्वेश्चन फ्रेश शीट के साथ यूज़ करना, ठीक है। एंड असाइनमेंट के लिए आपको बता चुका हूँ कि ए फोर साइज शीट यूज़ करना है, ठीक है। आप दोनों तरफ ब्लैंक वाला भी यूज़ कर सकते हो या एक तरफ रूल अनदर साइड ब्लैंक वो शीट भी यूज़ कर सकते हो, but A four size sheet. आप स्टेशनरी पे जाते हो, वहाँ पे आपको बोलना होगा शॉपकीपर से कि ये वट जो भी आप बोलते हो उन्हें कि मेरे को प्रोजेक्ट शीट चाहिए। अगर आप बोलते हो ना असाइनमेंट शीट चाहिए, वो आपको ए थ्री साइज शीट दे देगा, वो चीप रेट में होता है, दस या बारह रुपये का आता है, तो आपको वो दे देगा, बट वो ए थ्री साइज होता है, ठीक है। आपको करना है किसमें, ए फोर साइज शीट में, इसलिए आप बोलना प्रोजेक्ट शीट दे दो, ठीक है, जिसके अंदर फूल पत्तियाँ ना बने हो, ठीक है, डेकर वाले नहीं चाहिए आपको। ओके, होप आप समझ गए हो। अब मैं चाहता हूँ आपके नाइन्टी प्लस आए, इस वजह से जितने फॉर्मेट में बता रहा हूँ इस सब पे आप वर्क करोगे, कमांड रखोगे, तो जायज़ सी बात है आपके नाइन्टी से नीचे मार्क्स नहीं आएंगे। रही बात सेकंड क्वेश्चन की, वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो में जैसे ही इसका क्वेश्चन पेपर ढंग से आ जाएगा मैं करवा दूंगा, ठीक है। बट तब तक आप वेट नहीं कर सकते, हाँ समझ सकता हूँ आपके पास अभी टाइम है, बट जिन बच्चों को जल्दी भी करना है वो कर सकते हैं। सिर्फ एक क्वेश्चन की जगह, यानी आप सिर्फ सीरियल नंबर मत, पेज नंबर ऊपर मत दे, देना स्टार्टिंग में, आप बाद में लिख देना, ठीक है। उससे पहले आप ये सब कर लो। ज़्यादा से ज़्यादा दो पेजेस आपको रखने होंगे सेकंड क्वेश्चन के लिए, क्योंकि आपको इंग्लिश ही में ट्रांसलेट करना है। ओके, तो ज़्यादा पेजेस में आएगा नहीं वो, वो आपसे वही डेढ़ पन्ने का आपसे हिंदी में दिया है तो उसको इंग्लिश में लिखना होगा, तो वही वन टू टू को पेजेस में ईजिली अप्रॉक्सी में आ जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए आप दो पेजेस अलग से रखो, सीरियल नंबर मत लिखना। अगर आप पेज नंबर लिख भी देते हो तो ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन के लिए जितने पेजेस में आ जाए, देन सेकंड क्वेश्चन को उसके आगे कर देना, देन थर्ड क्वेश्चन ऐसे लगा देना आप, ठीक है। बट जो पीडीएफ फॉर्मेट आपको समझाए उसी पे करना वर्क, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देखा, न्यू फ्रेश पेज से न्यू क्वेश्चन लिखा, देन सॉल्यूशन दिया इसका, ठीक है। तो इसी तरीके से आप भी दो, जितना आप क्रिएटिविटी दिखा सकते हो दिखाओ, ठीक है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप ड्राइंग बनाने लगे कलर करके, ठीक है। आप ड्राइंग बना सकते हो बट कलर मत करना, ठीक है, कलर मत करना। एंड आपको सिर्फ ब्लैक, ब्लू एंड पेंसिल का यूज़ करना है बस अपने आंसर्स को करने के लिए, ठीक है। कलर्स प्लीज़ मत यूज़ करना, ये आपका ASSIGNMENT है, प्रोजेक्ट वर्क नहीं है, ठीक है। ASSIGNMENT अलग है, प्रोजेक्ट वर्क अलग है, ठीक है। एंड इस वीडियो के साथ दो सब्जेक्ट, काफ़ी कोर्सेज और भी है, मीन सब्जेक्ट है आपके, like A M T zero one, A H E zero one. इस दोनों के लिए बोलना चाहूँगा एक कि इसके प्रोजेक्ट्स बनते हैं, तो आप बच्चों के पास अगर ये सब्जेक्ट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपके पास ये सब्जेक्ट है। फिफ्थ क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो गया, ठीक है। ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में कि आपका भी E H E zero one and E M T zero one subject आपके भी है, आपको प्रोजेक्ट बनाना है। आप मेरी वीडियोस देख सकते हो। हाँ, वो पुराने बच्चों के लिए एप्लीकेबल थी जिनका अभी सितंबर में एग्ज़ाम होने वाला है, उनका ऑनलाइन सबमिट करना था, ठीक है, इस वजह से। बट प्रोजेक्ट कैसे बनाते हैं हर चीज़ उसके अंदर समझा है, तो आप उस वीडियो को भी देख के समझ सकते हो। मेरे वीडियो प्लेलिस्ट में सब गिवन है। Question number six, new question then solution, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाले सिर्फ इंग्लिश में लिखे थर्ड टू सेवन्थ क्वेश्चन तक, एंड हिंदी मीडियम वाले थर्ड टू सेवन्थ क्वेश्चन तक हिंदी में लिखे, बाकी सब में आपको ट्रांसलेट करना है, ओके। एंड जिसको भी ये पीडीएफ चाहिए आप पीडीएफ भी ले सकते हो, नीचे नंबर आपको गिवन है nine three double one seven nine double four zero six. आप इस पर मेरे से व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो एनी टाइम, ठीक है। व्हाट्सएप पे आप कांटेक्ट करो, आपको मैं पीडीएफ दे दूंगा, बट कॉस्ट आपको मैंने बता दिया है टेन रुपीज़ ओनली, ठीक है।
तो जिसको भी पीडीएफ चाहिए हो वो कांटेक्ट कर सकता है व्हाट्सएप पे एंड आप अपना ASSIGNMENT बना लो अच्छे वे में, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन जल्दी करवा दूँगा, डिस्क्रिप्शन आप चेक करते रहना वीडियो का कंटिन्यूस, जैसे क्वेश्चन पेपर आ जाएगा ढंग से मैं सेकंड क्वेश्चन भी करवा दूँगा। बाकी सारे क्वेश्चन आपको करवा चुका हूँ यहाँ पे, ठीक है, आप कर सकते हो। जिसको पीडीएफ चाहिए वो कांटेक्ट कर सकता है व्हाट्सएप पे। ओके, सो आप स्टार्ट कर दो अपना ASSIGNMENT एंड साथ के साथ बना लो एंड सबमिट कर देना आप बिफोर योर लास्ट डेट, ठीक है। Question number seven, new question new solution, ठीक है, नए पेजेस से आपको फ्रेश शीट से यूज़ करना है, ठीक है। एंड आपको बता चुका हूँ ए फोर साइज शीट लेके आओ, फाइल कौन सी लानी है। सबसे पहले आपको अगेन बता देता हूँ फॉर्मेट क्या रखना है। सबसे ऊपर आपका आएगा फ्रंट शीट जिसमें आपके डिटेल्स होंगे, देन आपका question paper, ASSIGNMENT question, then आपके सारे सॉल्यूशंस, ठीक है। सॉल्यूशंस आपके ए फोर साइज शीट पे होने चाहिए, ठीक है। हर पेज पे आप अपना सीरियल नंबर यानी पेज नंबर ज़रूर दे देना, ठीक है, क्योंकि वो सब आपका एक प्रेजेंटेशन का पार्ट होता है दैट आपने अपना ASSIGNMENT जो बनाया तो आपने वर्क कैसा रखा है, ठीक है। तो आप स्टार्ट कर लो एंड बाकी सब्जेक्ट्स भी जल्द से जल्द अपलोड हो जाएँगे, वीडियोस आ जाएगी। बट आप सब्जेक्ट मेरे को बताओ कि आपका कौन सा है। अगर वो सब्जेक्ट्स के ASSIGNMENT आ चुके होंगे तो मैं ज़रूर करवा दूँगा, अदरवाइज़ आपको वेट करना होगा जब तक आपके असाइनमेंट्स नहीं आते। ओके, तो आप बना लो अपने असाइनमेंट्स, ठीक है। एंड इसके बाद आपका नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन रहता है योर एट्थ क्वेश्चन, जिसके अंदर आपसे सिर्फ ये पूछा, इंग्लिश में दे रखा है, हिंदी में आपको बताना है कि उसका मतलब क्या होता है, ठीक है। तो एट्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं एंड फर्स्टली हिंदी में कर लो जिन बच्चों का हिंदी में है ये, ठीक है, तो हिंदी वाले बच्चे भी कर सकते हैं इसके अंदर, क्योंकि लास्ट टाइम जो मैंने दिया था उसमें इंग्लिश का ज़्यादा मोस्टली पार्ट था, तो बच्चों का आया था कि सर हिंदी में भी करवाइए, क्योंकि जो हिंदी मीडियम के बच्चे वो किसमें करेंगे, इस वजह से, ठीक है। बट ये भी कहना चाहूँगा TRANSLATION का है, आपको किसी भी एक लैंग्वेज में आप कर सकते हो, ठीक है। ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है कि आपका जो मीडियम है उसी में करना है, आप किसी एक मीडियम लैंग्वेज में कर सकते हो, बट आपको याद रखना है कि वो ASSIGNMENT आपका उसी लैंग्वेज में होना चाहिए, ठीक है। तो आप जल्द से जल्द बना लो अपने ASSIGNMENT and before last date submit करवा देना जो भी आपका आरसी है वहाँ पे।
आरसी और स्टडी सेंटर जहाँ पे भी आप सबमिट करवा सकते हो वहाँ पे आप करवाना है, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन की तरफ आ चुके हैं, क्वेश्चन नंबर एट, जिसके अंदर आपको ट्रांसलेट इनटू हिंदी करना है। फर्स्ट एडहॉक, अनौपचारिक, एलिजिबिलिटी, पात्रता, डिप्यूटी कमिश्नर, उप आयुक्त, अपॉइंटमेंट, नियुक्ति, विड्रॉ, निकालना, पॉलिटिकल, राजनीतिक, कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान, फाइनेंस, विथ, एडिशनल, अतिरिक्त, विद होल्ड, रोक लेना, ठीक है। तो ASSIGNMENT बना लो। होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए यूज़फुल हो। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। एंड कमेंट सेक्शन में बताओ आपको नेक्स्ट ASSIGNMENT कौन सा चाहिए। अगर आ गया होगा तो ज़रूर करवा दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा एंड गुड बाय।